Time and tide wait for none. और यही है इस पूरे चैप्टर का सारांश। चैप्टर नंबर एक, the last lesson by Alphonse Daudet from a book Flamingo. तो शुरुआत से शुरू करते हैं क्विक चैप्टर ओवरव्यू के साथ। ऑथर का नाम अल्फोंस डॉडेट। कैरेक्टर्स, दो प्राइमरी कैरेक्टर्स हैं जो कि इस पूरे कहानी को एक नंबर बनाते हैं। इनमें से एक है फ्रांस जो कि स्टूडेंट है, जिसके पॉइंट ऑफ व्यू से हम पूरी कहानी को समझेंगे, और एक है एम हैमल साहब जो कि टीचर है। प्लॉट समरी, तो 1870s की बात है, प्रूशियन आर्मी ने फ्रांस की कुछ डिस्ट्रिक्ट्स को कैप्चर कर लेते हैं और इन्हीं डिस्ट्रिक्ट्स में से एक डिस्ट्रिक्ट में एक छोटा सा स्कूल होता है जहां पे हमारे फ्रांस पढ़ता है और एम हैमल साहब पढ़ाते हैं। अब ऐसा क्या होता है कि एम हैमल साहब और फ्रांस और बाकी सारा जो विलेज होता है, जो डिस्ट्रिक्ट होता है, वो बहुत ही इमोशनल हो जाते हैं। यही पूरी किस्से कहानी के बारे में ये पूरा चैप्टर है। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए ये जानते हैं कि ऐसे कौन से अमेजिंग दो कैरेक्टर्स हैं जिनकी वजह से ये कहानी बहुत ही खूबसूरत बनती है। तो फ्रांस के बारे में हम थोड़ा सा जान चुके हैं। एक छोटा सा बच्चा है, स्टूडेंट है, और वो बहुत ही आलसी सा बच्चा है, मतलब वो डे ड्रीमर है, वो यहाँ वहाँ घूमना पसंद करता है और जब भी स्कूल की बात आती है ना वो थोड़ा सा पीछे हट जाता है। और अगर होमवर्क की बात कर दी तो बाप रे बाप पसीने छोड़ जाते हैं, क्योंकि उसे ये सब करना पसंद नहीं है। उसे क्या करना पसंद है? डे ड्रीम करना पसंद है, इमेजिन करना पसंद है, जो कि हर एक उस एज के बच्चे को ज़्यादा पसंद होता ही होता है। दूसरी ओर हमारे पास है एम हैमल साहब। अब एम हैमल साहब हैं फ्रेंच के टीचर, मतलब वो फ्रेंच लैंग्वेज के टीचर है वहां पे, और पिछले 40 सालों से वो वहां पे काम कर रहे हैं। बट आज के दिन, मतलब जो भी ये दिन चैप्टर में डिस्कस कर रहे हैं ना, उस दिन कुछ अनोखा होता है, अनहोनी होती है, जिनके चलते एम हैमल साहब को एग्जिट करना पड़ सकता है ये पूरी डिस्ट्रिक्ट को। अब ऐसा क्या होता है जानते हैं हम अपनी कहानी में। तो एक बार की बात है, फ्रांस के एक छोटे से एल्सैक नाम के डिस्ट्रिक्ट में एक स्कूल था और उस स्कूल में फ्रांस नाम का एक छोटा सा बच्चा पढ़ता था एम हैमल साहब की क्लास में। एक दिन फ्रांस स्कूल आते आते लेट हो गया एज यूजुअल, और उसको डर लगने लगा भैया कि यार आज फिर से एम हैमल साहब से मेरे को डांट पड़ेगी, और यार उन्होंने कुछ होमवर्क दिया था, शायद पार्टिसिपल्स वगैरह के ऊपर कुछ होमवर्क दिया था, ए, वो मुझसे क्वेश्चन पूछेंगे, मुझे तो आता नहीं है, आज फिर डांट खाऊंगा। बट आदत तो आदत होती है, आदत पड़ चुकी है डांट खाने की, तो कोई टेंशन नहीं है। अभी भी उसको लग रहा है कि यार बंक कर देते हैं स्कूल, डांट नहीं खानी, इससे अच्छा अपन बाहर घूमेंगे वगैरह और यहाँ वहां बैठ के डे ड्रीम करेंगे। बट वो सोचता है कि नहीं नहीं यार, कुछ ऐसी फील आ रही है, एक अर्ज आ रही है, एक बहुत स्ट्रॉन्ग सी फीलिंग आ रही है, कोई बात नहीं चल देते हैं, देखते हैं कि क्या होता है आज स्कूल में, डांट पड़नी है तो पड़ जाएगी। But on his way to school he saw people clustered in front of a bulletin board. तो वो जब रास्ते से जा रहा होता है तो अचानक से देखता है एक बहुत बड़ी भीड़ जमा है वहां पे। जो टाउन हॉल होता है, जहां पे कम्युनिटी हॉल वगैरह, जहां पे सारे इंफॉर्मेशन वगैरह रिले किए जाते हैं अबाउट द डिस्ट्रिक्ट, वहां पे एक बुलेटिन बोर्ड के आसपास बहुत लोगों की भीड़ जमा होती है। वो बोलता है ये क्या कर रहे हैं, दूर से देखता है और सोचता है कि यार जब भी यहाँ पे लोग खड़े होकर कुछ बात कर रहे होते हैं ना या कुछ पढ़ रहे होते हैं ना, यूजुअली बैड न्यूज ही होती है। अभी तो दिन शुरू है तो कोई बैड न्यूज वगैरह में कोई इंटरेस्ट नहीं है, चलो अपन चलते बनते हैं।
ये कब से हो रहा होता है? It had been happening since Prussia annexed the district of Alsace. ये तब से हो रहा होता है, बैड न्यूज का जो सिलसिला होता है वो तब से हो रहा होता है जब से प्रूशियन आर्मी ने इनके डिस्ट्रिक्ट एल्सैक को कैप्चर कर लिया होता है। The day felt unusual compared to the regular days. तो ये वाला जो दिन था ना थोड़ा सा अजीब सा लग रहा था, अंदर से गलत सी फीलिंग आ रही थी। मतलब वो आंख फड़फड़ाने वाला कार्यक्रम होता है ना कि ये अपशगुन या अच्छा हो रहा है, ये अपशगुन वाला दिन लग रहा था बच्चे को हमारे। क्योंकि जैसे ही वो क्लास में पहुंचता है ना, तो जो यूजुअली तो जो रोजमर्रा की चहल पहल होती है ना, जिसको बोलते हैं अंग्रेजी में कमोशन, वो हो नहीं रहा था। तो क्लास में जाके देखता है कि यार मस्ती नहीं कर रहे बच्चे, सब लोग चुपचाप बैठे हुए हैं, ऐसा क्या हो रहा है? सब कुछ बहुत शांत था। And instead of being scolded by M Hamel, क्योंकि उसे लग तो रहा था डर कि भाई एम हैमल साहब हमें डांटेंगे, पर सरप्राइजिंगली एम हैमल साहब बोलते हैं, Franz you have come here, please take your seat. मतलब बहुत ही शांति से कंपोज मैनर में फ्रांस को बोलते हैं एम हैमल साहब कि जाके अपनी सीट पे बैठ जाओ, बहुत चुपचाप। ये सरप्राइज्ड कि यार डांटनी पड़ी, मतलब ये तूफान के पहले की वो शांति तो नहीं है जिसकी वजह से मेरे को अभी और डांट पड़ने वाली है, ऐसी फील आ रही होती है फ्रांस को। He notice something odd about Mister Hamel. वो मिस्टर हैमल के बारे में एक और चीज नोटिस करता है कि यार आज ये कुछ ज्यादा ही हैंडसम लग रहे हैं। मतलब he had worn his best clothes, मतलब उस दिन उन्होंने अपने एकदम बेहतरीन जो क्लोथ्स होते हैं ना वो कपड़े पहने हुए थे। यूजुअली वो अपने कैजुअल क्लोथ्स वगैरह में आया करते थे, पर आज कुछ अनोखा लग रहे थे। एक और अजीब चीज लगती है उसे स्कूल के बारे में कि जो पीछे वाली बेंच होती है ना, वहां पे विलेजर्स बैठे होते हैं, specially elders of the village. कौन कौन बैठा होता है? फॉर्मर मेयर बैठे होते हैं, फॉर्मर पोस्ट मास्टर साहब बैठे होते हैं, और उनके साथ साथ और भी कई एल्डर्स बैठे होते हैं विलेज के। ये बोलते हैं कि ये क्यों पढ़ने आ गए स्कूल में, <laughs> लगता है इनका भी कुछ होमवर्क वगैरह पेंडिंग होगा। पर वो सब ऑड ऑड लगता रहता है। बोलता है चलो ठीक है कोई बात नहीं, पता तो चल जाएगा as we progress through the day. तब इस मिस्ट्री का खुलासा होता है, क्योंकि एक ऑर्डर आता है बर्लिन से जहां पे यह बोला जाता है कि जितनी भी डिस्ट्रिक्ट है फ्रांस की उसको कैप्चर किया गया है, जैसे कि एल्सैक एंड लोरेन, उन सब में अब जर्मन लैंग्वेज को पढ़ाया जाएगा। हम्म, पर इस ऑर्डर में इतना क्या खास था कि सब लोग हैरान परेशान थे। और इसी के साथ ही साथ एक और चीज पता चलती है, क्या कि जो हमारे फ्रेंच टीचर हैं एम हैमल साहब, उनका आज आखिरी दिन है पढ़ाने का उस स्कूल में। अब एम हैमल साहब के बारे में एक चीज जानने की बहुत जरूरत है कि पिछले 40 सालों से वो इसी स्कूल में फ्रेंच लैंग्वेज के टीचर रह चुके हैं और काफी जनरेशंस को ऑलरेडी वो पढ़ा चुके हैं। और ये एक ऐसे टीचर थे जिसके अंदर एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ पेट्रियोटिज्म था। अब रिमेंबर वन थिंग, जो भी हमारी नेशनल लैंग्वेज होती है ना वो लोगों को बांध के रखती है, और यहां पे भी यही काम हो रहा था। फ्रांस में फ्रेंच लैंग्वेज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लैंग्वेज है जो कि पूरा social fabric, social and cultural fabric जो होता है ना उसको बांधे रखता है। तो इसीलिए ये एक पेट्रियाटिक इंसान भी था, और एक पेट्रियाटिक इंसान नेशनल लैंग्वेज पढ़ा रहा है बच्चों को, तो आप समझिए टू फोल्ड हो गया पूरा कार्यक्रम। He is also full of nostalgia and grief. Nostalgia मतलब पुराने दिनों की यादों से पूरे भरपूर है, और दुख भी है। क्यों दुख है? क्योंकि उनका आज आखिरी दिन है। The village man also attended his last lesson.
ये लास्ट लेसन है उनका और यही हमारे पूरे चैप्टर का नाम भी है। और उनको ऑनर करने के लिए, उनको रिस्पेक्ट दिखाने के लिए जितने भी सारे एल्डर्स बैठे हुए थे ना विलेज के, वो सब आज उनके लास्ट लेसन को अटेंड करने आए थे। इसी के साथ साथ एक और रिग्रेट था विलेजर्स को, क्या कि अरे यार समय रहते हुए पढ़ लेते तो कितना अच्छा होता ना, हम तो सोचते कल कर लेंगे, कल कर लेंगे, पर समय तो किसी के लिए रुकता नहीं है और आज देखो कल बचा ही नहीं, आज तो आखिरी दिन हो गया। तो वो रिग्रेट कर रहे थे कि यार समय रहते हमने अपनी मदर टंग नहीं पढ़ी, चाइल्डहुड में पढ़ लेते तो बेहतर होता। When it was Franz's turn to recite, M. Hamel was patient. He did not scold. और ऐसे ही करते करते फ्रांस का समय आ चुका था कि वहां पे उसे कुछ पढ़ना था, होमवर्क के बारे में बात बात करनी थी। एंड फ्रांस बीइंग फ्रांस, वो थोड़ा सा हड़बड़ाया, हिचकिचाया, but unlike the rest of the days, आज के दिन एम हैमल साहब ने बोला कुछ भी नहीं उसको, ना डांटा ना फटकारा, और बहुत ही पेशेंटली वेट कर रहे थे कि Franz you take your time, I am here, I listen. He went on to discuss their district's problem, the assumption that they always had plenty of time. और इसी के साथ साथ एम हैमल साहब एक मौका ढूंढते हैं जहां पे वो जितनी भी डिस्ट्रिक्ट की प्रॉब्लम होती है उनके ऊपर थोड़ा लाइट शेड करने की कोशिश करते हैं और बोलते हैं कि सबको लगता था ना कि काफी टाइम है, काफी टाइम है, देखो अब टाइम बचा ही नहीं है। और इसीलिए स्टूडेंट्स जो थे वो अपने लेसन्स में लैग बिहाइंड कर रहे थे because they had taken the time they had for granted. और अब देखो लास्ट लेसन आ चुका है, अब कल बचा ही नहीं। एम हैमल साहब ने अपने आप को भी ब्लेम करा इस दौरान और पेरेंट्स को भी ब्लेम करा, स्पेशली फ्रांस के, क्या बोलते हुए कि मैंने कितनी बार समझाया कि यार बच्चे से काम मत कराओ, उसे पढ़ाई करने दो, बट वहां पे पेरेंट्स की प्रायोरिटी भी हिली हुई थी। अब फ्रांस को बोले तो क्या बोले, वो तो बच्चा है। M Hamel went on to talk about the beauty of French. अब इसी के साथ साथ एम हैमल से आपको लगा कि यार फ्रेंच जो लैंग्वेज उसकी खूबसूरती के बारे में बात करें, और यहाँ पे फिर से वही चीज़ बोलते हैं कि एक लैंग्वेज एक ऐसी चीज़ होती है कि भले ही आप लैंड को ऑक्यूपाई कर लो, बट लैंग्वेज एक ऐसी चीज़ होती है किसी जगह की जो कि स्पिरिट को बांधे रखती है लोगों की। तो लैंग्वेज को छीनना सबसे मुश्किल काम होता है कई बार जो भी कैप्चर करने के लिए आई हुई है फोर्सेज उनके लिए। He explain that when people are enslaved, the only key to redeeming their freedom is the common language that they share. मतलब जब भी किसी को कैप्चर कर लिया जाता है ना, तो कोई बात नहीं, लोगों को कैप्चर कर सकते हो, लैंड को कैप्चर कर सकते हो, प्रॉपर्टीज को कैप्चर कर सकते हो, बट स्पिरिट को कैप्चर नहीं कर सकते हो। स्पिरिट दिखती कैसी है? लैंग्वेज के थ्रू दिखती है। Franz felt that everything his teacher was teaching was easy to understand. Franz एक अच्छा बच्चा था, he was intelligent, भले वो डे ड्रीमर था, फिर भी वो बहुत इंटेलिजेंट था, बहुत ही इंट्रोस्पेक्टिव था, और उसे लगता है कि यार ये जो बोल रहे हैं काफी आसान है समझने के लिए, मतलब तो बेसिक कॉमन सेंस है। बट फिर उसके बाद सुनने के बाद वो अपने आप को ब्लेम करने लगता है, अरे यार समय रहते रहते मेरे को लेसन्स को प्रॉपरली सुन लेना चाहिए था, कितने बढ़िया टीचर है और फ्रेंच लैंग्वेज इतनी अमेजिंग भी है, पता नहीं क्यों नहीं पढ़ा मैंने। Franz discovered that M. Hamel was supposed to leave the country where he had stayed and served for 40 years. इसी के साथ साथ एक और परत खुलती है मिस्ट्री की, क्या कि फ्रांस को फिर पता चलता है एम हैमल साहब का आज सिर्फ क्लास में आखिरी दिन नहीं है, उस डिस्ट्रिक्ट में आखिरी दिन है, क्योंकि जो प्रूशियन आर्मी है वहां से जो ऑर्डर आया था ना बर्लिन से, उसमें यह भी लिखा था कि ये फ्रेंच टीचर को डिस्ट्रिक्ट से निकाल देने की आवश्यकता है। क्यों?
गेस कर सकते हैं आप? इसीलिए क्योंकि एक पेट्रियाटिक आदमी जो कि नेशनल लैंग्वेज सिखा रहा है उसको हटाना बहुत जरूरी है इकोसिस्टम से, ताकि वो फ्यूचर में लोगों को इन्फ्लुएंस ना कर सके। ये एक बहुत बड़ा कारण हो सकता है कि उन्हें डिस्ट्रिक्ट से ही निकाल के फेंका जा रहा था। As the clock struck 12 and the Prussian blew their trumpets, the class ended. और 12 बजते से ही प्रूशियन आर्मी का एक बढ़िया सा नगाड़ा बजता है, एक ट्रम्पेट बजता है, और वो एक साइन होता है कि द डे हैज एंडेड। इतने ज्यादा इमोशनली ओवरवेल्म्ड होते हैं कि उनके मुंह से शब्द नहीं निकल रहे होते हैं, तो वो आखिरी में वीव ला फ्रांस लिख के, लॉन्ग लिव फ्रांस लिख के अपना जो सर है वो वॉल के अगेंस्ट लीन करते हैं और एक हाथ से जेस्चर करते हैं कि दिन खत्म, खत्म दिन, प्लीज आप लोग जाइए। Franz feels that it is impossible to remove one's language from a person. और जो एम हैमिल साहब पूरी कहानी सुना रहे होते हैं, जो अपनी बात बता रहे होते हैं, उससे फ्रांस को वो उसका मेन जो फोकस होता है वो समझ में आ जाता है। क्या उसको समझ में आ जाता है कि it is impossible to remove one's language from a person. मतलब वही लैंड ले लो, प्रॉपर्टी ले लो, पर लैंग्वेज नहीं ले सकते मेरी। This is because it is something that is natural to a person. When you are born into a community, तो वो लैंग्वेज जो कम्युनिटी बोलती है, it comes naturally to you, your mother tongue, right? यही चीज फ्रांस को फाइनली छोटे से बच्चे को समझ में आने लगती है। This means that no matter how hard the opposition may try, they will fail to remove one's language. और कुछ भी कर ले हमारा एनिमी, हमारी लैंग्वेज नहीं छीन सकता, हमारी स्पिरिट को वो नहीं छीन सकता। और इसी के साथ ये कहानी समाप्त होती है। अब जानते हैं हम ऑथर के बारे में कुछ दो तीन चीजें। Alphonse Daudet is considered to be one of the most iconic names in French literature. अगर फ्रेंच लिटरेचर की हम बात करते हैं तो अल्फोंस डॉडेट साहब के बात करे बिना उसके बारे में पूरी कहानी नहीं जानी जा सकती। बहुत सारे राइटर्स जो होते हैं वो एजुकेटेड होते हैं, पर अल्फोंस साहब एजुकेटेड नहीं थे इतने ज्यादा। Still he has a huge influence on the world of French literature. A lot of educational institutions in France have been named after this famous writer. और इसी के चलते उनको ऑनर और रिस्पेक्ट देने के लिए फ्रांस में बहुत सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं जो कि इनके नाम पे रखे गए हैं। Alphonse is one of the handful of writers who portrayed human emotions in a very realistic manner. Now, यहाँ पे उन्होंने रोमांटिक नहीं बनाया सिचुएशन को, वो ग्राउंड रियलिटी को समझते थे और उसी हिसाब से रियलिस्टिकली उन्होंने ये जितनी भी उस समय की परेशानियां थी, प्रॉब्लम्स थी, उसको हमसे रूबरू करवाया। अब हो गया चैप्टर खत्म, हो गया ऑथर के बारे में। अब थोड़े इंपॉर्टेंट वर्ड्स जान लेते हैं, एग्जाम की बात है। अप्रेंटिस मतलब एक स्टूडेंट, दूसरा है यूनिसन मतलब टुगेदर। कभी कभी होता है ना कि क्लास में आते तो गुड मॉर्निंग टीचर सब एक साथ बोल रहे होते हैं, इरिटेटिंग होता है, बट उसी को एग्जाम्पल के तौर पे लें तो उसे यूनिसन बोला जाता है, व्हेन पीपल स्पीक टुगेदर और डू समथिंग टुगेदर। कमोशन मतलब डिस्टर्बेंस, मतलब एक आप ट्रैफिक को समझ लीजिए, ट्रैफिक सिग्नल पे बहुत सारे लोग खड़े हुए हैं, तो what will you call that kind of a disturbance, that cacophony, you will call it a commotion.
एंगलस, तो एंगलस क्या होता है? एक रोमन कैथोलिक डिवोशनल प्रेयर होती है, बस इतना याद रखना है। रेचेस, अनहैप्पी पर्सन, तो रेच का मतलब होता है जो हमेशा दुखड़ा ही गाता रहता है, मेरे साथ ये हुआ वो हुआ, तो that kind of person is a wretch. Prussia, Prussia is the present day northern Germany and northern Poland, ये प्रूजिया है आज के जमाने के हिसाब से। और इसी के साथ हमारा ये चैप्टर यहाँ पे खत्म होता है। Now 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 please students, comments में अपन एंगेज करते हैं और कोई भी डाउट वगैरह आपके पास हो तो प्लीज उसे कमेंट्स में लिखिएगा। I will try and make sure कि मैं सारे कमेंट्स के साथ गो थ्रू करता हूं और पूरे रिप्लाईज दूंगा। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में हम लोगों ने एक पीडीएफ की लिंक भी यहाँ पे अटैच कर दी है जो कि आपको सारे नोट्स को रीडेबल फॉर्मेट में आपको मिल जाएंगे। तो अगर आपके पास कोई भी डाउट्स हैं और यहाँ पे कोई भी क्वेरीज हैं तो please make sure that we engage. अब मिलते हैं एक नए चैप्टर के साथ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।